नए धान की आवक उत्पादक मंडियों में शुरू हो गई है। आगामी सीजन में चावल के दामों में जोरदार तेजी का अनुमान लगाया गया है। बासमती चावल के दामों में आने वाले महीनों में 10 से 15 रुपए प्रति किलो तक की तेजी देखी जा सकती है। दरअसल उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की ओर से 1509 किस्म के धान की आवक शुरू हो चुकी है। पहले इस किस्म के दाम चौंतीस से छत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल पर खुले थे। देखते ही देखते भाव चार हजार रुपये क्विंटल तक पहुँच गए। अगले महीनों में नए बासमती धान की आवक शुरू हो जाएगी। सबसे ज्यादा प्रचलित किस्मों में शामिल 1401 और 1718 धान की आवक अक्टूबर में देखने को मिलेगी। वहीं ट्रेडिशनल बासमती और 1121 धान की आवक नवंबर दिसंबर में मार्केट में आ जाएगी। वहीं कारोबारियों के अनुसार बीते साल का कैरी ओवर स्टॉक मिलों के, के पास अब न के बराबर है और धान की बुआई प्रमुख उत्पादक राज्यों में बुआई घटने की रिपोर्टें आ रही हैं। ऐसे में इस साल खड़ी फसलों के सौदे भी ऊँचे दामों पर हो चुके हैं। आसार है कि बासमती किस्म के चावल में 2022-23 में दाम अब तक के सबसे ऊंचले स्तर पर जा सकते हैं। स्थानीय बाजार में भी नए माल की आवक के साथ दामों में तेजी का सिलसिला शुरू होने की उम्मीद की जा रही है। Bureau report, market times TV.